बिहार के राजगीर में आगामी 11 से 20 नवंबर तक आयोजित होने जा रहे विमेंस एशियन चैंपियंस ट्रॉफी के लिए भारतीय महिला हॉकी टीम की घोषणा हो गई है। हॉकी इंडिया ने सोमवार को इस 18 सदस्यीय टीम की घोषणा की, जिसमें कप्तानी की कमान सलीमा टेटे के हाथों में सौंपी गई है, जबकि नवनीत कौर उप कप्तान होंगी। भारतीय टीम गया पहुँच चुकी है। टूर्नामेंट में भाग लेने वाले खिलाड़ियों का गया एयरपोर्ट पर भव्य स्वागत किया गया। उन्हें शॉल और पगड़ी भेंट की गई। इस मौके पर इंडियन टीम काफी उत्साहित दिखी। टीम के कप्तान सलीम टाइटन ने भरोसा जताया कि हम अपनी धरती पर मैच खेलने जा रहे हैं, इसका मुझे लाभ मिलेगा और मेरी पूरी कोशिश होगी कि एशिया कप हमारी टीम की झोली में हो। पिछले साल रांची में विजेता का ताज अपने नाम करने वाली भारतीय टीम इस बार भी ट्रॉफी पर कब्जा जमाने के इरादे से उतरेगी। एशियाई महाकुंभ में भारत का मुकाबला ओलंपिक सिल्वर मेडलिस्ट चीन, जापान, कोरिया, मलेशिया और थाईलैंड जैसी मजबूत टीमों से होगा। टीम के गोलकीपिंग में अनुभवी सविता और बिचू देवी खारीबम पर भरोसा जताया गया है। वहीं रक्षा पंक्ति को उदिता ज्योति, इशिका चौधरी, सुशीला चानू और वैष्णवी विठल फालके संभालेंगी। मिडफील्ड में सलीमा टेटे का साथ देंगी नेहा, शर्मिला देवी, मनीषा चौहान, सुनेलिता टोप्पो और लालरे मसियामी। फॉरवर्ड लाइन में नवनीत कौर, संगीता कुमारी, दीपिका, प्रीति दुबे और ब्यूटी दुंगदुंग से गोलों की उम्मीदें रहेंगी। कप्तान सलीमा टेटे ने कहा, पिछली बार की जीत के जोश और एक मजबूत टीम के साथ हम फिर से जीतने का हौसला रखते हैं। इस टूर्नामेंट में हमें अपने खेल और जज्बे का नया आयाम दिखाना है। उप कप्तान नवनीत कौर ने कहा, होम क्राउड के सामने खेलने का अनुभव अद्भुत रहेगा और हम हर मैच को यादगार बनाने के लिए तत्पर हैं। भारत का पहला मुकाबला मलेशिया के खिलाफ 11 नवंबर को शाम साढ़े सात बजे होगा, जिसमें टीम अपने अभियान की जोर शोर जोरदार शुरुआत करने के इरादे से उतरेगी।